नमस्कार, उद्देश्य एकेडमी के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम लोग class 10 NCERT book का पाठ दो चरों वाले रैखिक समीकरण की प्रश्नावली 3.1 करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो 3.1 का पहला प्रश्न है, देखिए लिखा है, आफताब अपनी पुत्री से कहता है, 7 वर्ष पूर्व मैं तुमसे 7 गुनी आयु का था, अब से 3 वर्ष बाद मैं तुमसे केवल 3 गुनी आयु का रह जाऊंगा। यह स्थिति को बीजगणितीय एवं ग्राफीय रूपों में व्यक्त कीजिए। ठीक ना। तो सबसे पहले आफताब की वर्तमान आयु मान ली जाए। तो लिखते हैं प्रश्न 1, माना आफताब की वर्तमान आयु कितनी, यक्स वर्ष ले लिए, ठीक ना। तो इसमें लिख लेते हैं फिर, एवं उसके पुत्री की आयु, पुत्री की वर्तमान आयु, ठीक ना, वर्तमान आयु इसकी वाई वर्ष ले लेते हैं। ठीक। अब प्रश्नानुसार इसमें लिखता है देखिए 7 वर्ष पूर्व, ठीक ना। तो हम लिखते हैं 7 वर्ष पूर्व। तो 7 वर्ष पूर्व पहले की बात करेंगे तो जो वर्तमान आयु है उसमें 7 वर्ष माइनस कर लेंगे। तो लिखते हैं आफताब की आयु, तो क्या करेंगे, 7 वर्ष पहले तो मतलब x minus 7 कर लेते हैं, ठीक ना, x minus 7 वर्ष एवं उसके पुत्री की आयु, इसमें भी 7 घटा लेंगे। तो लिखते हैं y minus 7 वर्ष, ठीक ना। तो अब देखिए क्या लिखा हुआ है, 7 वर्ष पूर्व। तो 7 वर्ष पूर्व हमने उम्र बना लिया। अब लिखा है कि मैं, मतलब आफताब, देखिए आफताब बोलता है कि तुमसे 7 गुनी आयु का था, तो जो पुत्री की आयु है उसमें 7 गुना कर लीजिए इसका, तो 7 का गुना कर दिया, ठीक ना। आफ्ताब की आयु उसकी पुत्री की आयु की 7 गुनी थी, ठीक ना, तो हमने उसकी पुत्री की आयु में 7 का गुना कर दिया। अब इससे एक समीकरण बनेगा, तो इसको हल करते हैं। x minus 7 बराबर इसका 7 का गुणा दोनों पदों में होगा तो हो जाएगा 7y minus 7 सते 49, ठीक ना। y को पक्षांतर कर लेते हैं, तो पक्षांतर करेंगे बाईं तरफ तो माइनस 7y बराबर यहाँ बच गया केवल माइनस 49, और इस माइनस 7 को पक्षांतर कर देते हैं तो माइनस 7 है तो प्लस 7 हो गया। तो लिखते हैं यस माइनस 7y बराबर 49 माइनस 49 प्लस 7 तो हो जाएगा माइनस 42, ठीक ना। ये पहला समीकरण हो गया। इसी प्रकार लिखा है अब से 3 वर्ष बाद, तो अब लिखते हैं 3 वर्ष बाद, मतलब अब से बाद की बात की जा रही है, है ना। तो इसकी उम्र भी हो जाएगी, बढ़ा देंगे 3-3 साल। आफ्ताब की आयु, आफ्ताब की आयु कितनी हो जाएगी, x plus 3, ठीक ना। और एवं उसके पुत्री की आयु, पुत्री की आयु इसमें भी प्लस 3 कर देंगे, तो ये y है तो इसमें लिखेंगे y plus 3 वर्ष। अब देखिए इसमें क्या लिखा है कि 3 वर्ष बाद मैं तुमसे, ठीक ना, तो मैं मतलब आफ्ताब x plus 3 ये वाला कितना हो जाएगा, अपनी पुत्री से कितना हो जाएगा, केवल 3 गुना का रह जाएगा। तो पुत्री की आयु में 3 का गुना कर देते हैं, तेरा पुत्री की आयु इसमें 3 का गुना कर दिया। अब इसको हल कर लेते हैं तो हो जाएगा x plus 3 बराबर 3 का गुणा दोनों पदों में हो जाएगा 3y plus 3 त्रिकाई 9। Y का पद को बाईं तरफ और इस अचल पद को 3 को दाईं तरफ पक्षांतर करते हैं, तो x और इसको पक्षांतर करें तो माइनस 3y बराबर 9 और 3 को पक्षांतर करेंगे तो माइनस 3। तो इस प्रकार क्या बन गया, x minus 3y बराबर 6, ठीक ना, समीकरण 2। तो इसमें देखिए सबसे पहले बोला है इस स्थिति को बीजगणितीय रूप में व्यक्त करना है, ठीक ना। देखिए बीजगणित के रूप में ही व्यक्त हो गया, इसको हम लिख लेते हैं पहले, यहाँ पर लिखेंगे बीज गणितीय रूप में, बीजगणितीय रूप में देखिए इसको लिख लेते हैं, x minus 7y बराबर -42 और ये हो गया x minus 3y बराबर 6। तो बीजगणित के रूप में लिख लिया, ठीक ना। अब बोलता है इसका ग्राफ खींच के दिखाइए, ग्राफ के रूप में व्यक्त करना है। तो ग्राफ के रूप में व्यक्त करने के लिए x और y के कुछ मान ज्ञात करेंगे। तो देखिए पहले लिखेंगे समीकरण 1 से, ठीक ना। देखिए ग्राफ में कैसे ज्ञात किया जाता है समीकरण 1 से। तो पहले हम समीकरण 1 को यहाँ लिख लेते हैं, x minus 7y बराबर -42, ठीक ना। तो देखिए पहले समीकरण लिख लिया। अब इसमें किसी एक को किसी दूसरे के पद में व्यक्त करना है। हम x चर को देखिए, x को यहाँ छोड़ दिए, y को पक्षांतर कर रहे हैं, तो -42 और इसको पक्षांतर करेंगे तो +7y आ गया, ठीक ना। तो ये हो गया x बराबर -42 प्लस 7y, ठीक। अब हम यहाँ पे एक बॉक्स बना लेते हैं, चाहे यहाँ चाहे यहाँ रख लेते हैं, ठीक ना। ये रखा है x और ये y, इसमें हम कोई तीन मान ज्ञात करेंगे। देखिए y का मान ज्ञात रखेंगे तो y का मान रखेंगे यहाँ पर इस समीकरण में, तो हमें x का मान ज्ञात होता जाएगा, ठीक ना। तो अब हमको y का मान रखना है, तो देखिए हमको y का मान इस प्रकार रखना है कि जब हम ग्राफ बनाएं तो उसमें कोई मान ज़्यादा मान ना हो जाए, जिससे हमको बड़ा ग्राफ ना बनाना पड़े। जैसे अगर मैं यहाँ पर y का मान 0 रख दूँ, ठीक ना, तो ये पद 7 0 जा 0, 7 गुणे 0 मतलब ये 0 हो जाएगा, तो बचेगा कितना, -42, ठीक ना। अब मैं ग्राफ अगर खींचूँ उसमें तो -42 बार लिखना पड़ेगा, ठीक ना, तो उसमें थोड़ा समस्या हो जाएगा, इसलिए हम ऐसा मान रखेंगे ताकि ग्राफ बनाने में हमको परेशानी ना हो, ठीक ना। तो देखिए y का मान अगर मैं यहाँ 0 रख दूँ तो ये हट जाएगा, तो -42, ठीक ना। अब और कुछ मान रख के देखते हैं। देखिए अगर मैं y बराबर 1 रख दूँ, ठीक ना, देखिए यहाँ पर क्या आता है, x बराबर -42 प्लस 7 गुणे 1 बराबर -42 प्लस 7, तो ये हो जाएगा -35। तो देखिए अभी भी मान ज़्यादा है, ठीक ना। इसी प्रकार जब इस तरह खोजते चलें तो y बराबर 2, y बराबर 3, y बराबर 4, देखिए मान कोई गलत नहीं है, ठीक ना। y का मान 1 रखिए, x का मान -35 आया, तो ये दोनों भी सही हैं, मगर हमको ग्राफ बनाने में परेशानी न हो इसलिए हम ऐसा कोई मान रखेंगे ताकि हमको कोई मान ज़्यादा बड़ा ना प्राप्त हो, ठीक ना। जैसे अब देखिए अगर मैं यहाँ y बराबर 5 रख के देखते हैं, y बराबर 5 रख लेते हैं, ठीक ना। तो देखिए यहाँ पे क्या रखते हैं, x कितना आएगा मान -42 प्लस 7 गुणे 5 बराबर -42 प्लस 35। तो ये देखिए -7 आ रहा है, ठीक ना। और -7 को ग्राफ पर दिखाना संभव है, है ना, मतलब परेशानी नहीं होगा उसको। तो इसलिए हम पहले y बराबर 5 फिर इसके बाद 6 और एक 7 ले लेंगे, ठीक ना। तो इसको रख लेते हैं, तो यही मान रखेंगे हम। तो देखिए रखते हैं अब, तो रखते हैं y बराबर 5 रखने पर, तो 5 रखेंगे तो x का मान आ जाएगा -42 प्लस 7 गुणे 5, तो ये हो गया -42 प्लस 35। तो 35 और 42, तो देखिए माइनस है और एक प्लस है, तो हमेशा बड़ी संख्या में छोटी संख्या को घटाते हैं। तो 42 में अगर 35 जाएगा तो 7 बचेगा, और बड़ी संख्या में माइनस चिन्ह है तो माइनस लग जाएगा। इस प्रकार y बराबर 5 तो x बराबर -7 प्राप्त हुआ, ठीक ना। अब देखिए y बराबर 6 रख लेते हैं। Y बराबर 6 रखने पर, तो y बराबर 6 रखते हैं तो देखिए आएगा x बराबर -42 प्लस 7 गुणे 6 बराबर -42 प्लस 7 छंग 42, तो 42 में 42 गया 0, तो 0 आ गया। तो y का मान 6 पर ये 0 आया। देखिए y बराबर 7 रखने पर तो देखिए रखते हैं x बराबर -42 प्लस 7 गुणे 7, है ना, y का मान 7 रख दिया, तो ये आया -42 प्लस 7 सते 49, इस प्रकार प्लस 7 आ गया, ठीक ना। 49 में 42 गया तो 7, तो रखेंगे 7 पर 7 आ गया, ठीक ना। इस प्रकार पहले समीकरण से ये हमने कुछ मान ज्ञात कर लिया, अब समीकरण 2 से ज्ञात करेंगे, ठीक ना। ये वाला मिटा लेते हैं। अब देखिए लिखेंगे समीकरण 2 से, समीकरण 2 से, तो दूसरा समीकरण क्या था, ये देखिए लिखा है x minus 3 y बराबर 6, ठीक ना, ये समीकरण 2 है। अब इसके लिए भी एक बॉक्स बना लेते हैं यहाँ पर, ये रहा x y, ठीक ना, और y को पक्षांतर कर लेते हैं तो ये जगह x बराबर 6 प्लस 3y, ठीक। अब यहाँ पर भी y का मान ज्ञात करना है। अब देखिए y का मान ऐसा रखें जिसमें हमको ग्राफ बनाने में दिक्कत ना हो, ज़्यादा बड़ा मान ना आए। तो अगर मैं यहाँ पे 0 रख दूँ, है ना, y का मान 0 रखने पर 3 0 जा 0, मतलब ये पद समाप्त हो जाएगा, तो बचेगा 6, तो 6 को रखा दिखाया जा सकता है, इसलिए लिखते हैं यह y बराबर 0 रखने पर, तो रखते हैं, देखिए क्या आएगा, x बराबर यहाँ आएगा 6 प्लस 3 गुणे 0, तो ये हो गया 6 प्लस 0 बराबर 6, ठीक ना, 0 ही आएगा इसका आंसर, तो 6 हो गया। तो x का मान y का मान 0 पर x का मान 6 आ गया। इसी प्रकार अगर हम यहाँ पर 1 रख दें, ठीक ना, देखिए 1 रख देंगे तो 3 एकम 3, 3 और 6 9 आ गया, ठीक ना, तो इसलिए थोड़ा सा मान बड़ा आ रहा है। तो अगर हम कोई ऐसा ही मान रख दें जिससे मान छोटा जाए तो वही रखेंगे। तो देखिए एक बार +1 नहीं -1 रख के देख लेते हैं यहाँ पर, ठीक ना, वरना रखने के लिए कुछ भी रखिए आंसर आएगा, ठीक ना। तो यक्स वाई बराबर -1 रखने पर, तो यहाँ रखेंगे यक्स बराबर 6 प्लस 3 गुणे -1, तो ये आ गया 6 3 एक कम 3, देखिए 6 में 3 गया 3, देखिए सही मान 3 आ गया, तो -1 और ये 3 रख लिया। इसी प्रकार एक y बराबर -2 रख लेते हैं, y बराबर -2 रखने पर, तो देखिए रखते हैं x बराबर 6 प्लस 3 गुणे -2, ये आया 3 दूनी 6, 6 में 6 गया 0, तो y बराबर -2 पर x का मान 0 प्राप्त हुआ। इस प्रकार इन दोनों पर हम ग्राफ खींचेंगे, ठीक ना। तो ग्राफ कैसे खींचते हैं उसको देखा जाए। देखिए हमको ग्राफ खींचते समय बस इसका और इसका ज़रूरत है, ठीक ना। तो हम इसको एक जगह किनारे रख लेते हैं, ये वाला पहले समीकरण से आया है और एक दूसरा समीकरण वाला हम यहाँ पे लिख लेते हैं। और देख, ठीक ना, इसे ग्राफ खींचते हैं तो देखिए ये रहा एक ऊर्ध्वाधर रेखा खींची जाती है, ठीक ना, फिर एक क्षैतिज रेखा खींची जाती है, ठीक। ये दोनों रेखाएं जहाँ मिलती हैं उसको मूल बिंदु बोलते हैं, इसको यक्स अक्ष बोलते हैं। तेरा यक्स अक्ष और ऊर्ध्वाधर रेखा को वाई अक्ष बोलते हैं, वाई अक्ष, ठीक ना। तो ये वाई डैश हो गया, ठीक ना। इस पर दाईं तरफ प्लस में रहेगा, तो देखिए यहाँ पर रख लेते हैं, बराबर बराबर दूरी पर होता है, तो ये 1 2 3 4 5 6 7। इसी प्रकार इधर माइनस में लेंगे, -1 -2 -3 -4 -5 -6 -7, ठीक ना। ये बराबर बराबर दूरी होती है, ठीक ना। स्केल से आप एक एक सेंटीमीटर पर ले लीजिएगा। और फिर वाई अक्ष पर लेंगे तो ये रहा ऊपर की तरफ प्लस में होता है 1 2 3 4 5 6 7। इसी प्रकार ये माइनस में -1 -2 -3 -4 -5 -6, ठीक ना, यहाँ तक ले लिया। अब देखिए पहले हम इसको दिखाते हैं, ठीक ना। तो इसमें देखिए सबसे पहले x का मान -7 है, ठीक ना, x का मान -7, तो इस x अक्ष पर देखिए -7 ये रहा। फिर y का मान कितना है 5, प्लस में है, ये रहा, ठीक ना। तो यहाँ से एक लाइन खींचेंगे, ऐसे डॉट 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 में स्केल लगा के खींचेंगे और इसके सीधा में एक स्केल लगा के ऐसे खींच देंगे, ठीक ना। ये जहाँ दोनों बिंदु मिलेगा वही इसका ये बिंदु प्राप्त हुआ। क्या आया, -7 और -7 और 5, ठीक ना। इसमें लिखते समय सबसे पहले x वाले को लिखते हैं, फिर यहाँ y अक्ष को, ठीक ना। इसको भुज और इसको कोटि बोलते हैं। तो -7 x वाले निर्देशांक को पहले और y वाले के बाद में 13। अब चाहे इसको डॉट को आप लगाइए चाहे ना लगाइए, ठीक ना, ये बस लाइन ये बिंदु को सही सही दिखाने के लिए खींची जाती है, ठीक ना। अब देखिए इसमें लिखा है 0, x का मान 0 और y का मान 6। तो ये देखिए x का मान 0 है, ना इधर गया ना उधर गया, और y का मान ये रहा 6, ठीक ना। तो यहीं पर रख लेते हैं, यहाँ पर ये बिंदु हो गया और यहाँ पे लिख लेंगे इसे क्या है, तो ये हो गया 0 और 6, ठीक ना। अब देखिए इसमें 7 7 है, इस वाले में 7 7 है, 13 7 इसका और 13 7 इसका। यहाँ पे एक सीधी रेखा खींच लेते हैं और यहाँ से सीधी रेखा खींच लेंगे, तो ये बिंदु आया, ठीक ना। तो इसके निर्देशांक लिख लेते हैं, ये 7 और 7 है, ठीक ना। इन तीनों बिंदुओं को मिलाते हुए स्केल से हम एक सीधी रेखा खींचेंगे। तो सीधी रेखा खींच देते हैं तो हमको इसका पहला एक रेखा प्राप्त हो जाएगा। ये देखिए, ये हुआ, ये रहा, ठीक ना, ये प्राप्त हो गया। और फिर दूसरी रेखा खींच देते हैं, ये रहा ये दूसरा ग्राफ है, इस पर देखिए लिखा है 6 और 0, तो x का मान 6 ये रहा और y का मान 0, मतलब यही 0 है। तो ये कहीं ऊपर नीचे नहीं उठा तो ये यही मान हो गया। ये लिख देते हैं यहाँ पर 6 और 0, ठीक। और यहाँ पर लिखा है फिर x का मान 3, तो x का मान 3 ये रहा और y का मान माइनस में 13, y का मान माइनस, ये वाला माइनस में, ठीक ना, ये प्लस और ये माइनस, तो इसको लाइन ही चलेंगे और ये 3 पर तक जाना है, ये रहा, ये बिंदु हो गया। तो हमको क्या मिला, 3 और -1। फिर अंत में लिखा है x का मान 0 और y का मान -2, तो ये रहा। तो यहाँ लिख लेते हैं 0 और -2। अब इसको सीधी रेखा इसके लगा के खींच देंगे तो ये आ जाएगा, एक दूसरी रेखा आ जाएगी, ठीक ना। और इस पर इन दोनों रेखाओं पर इन जो इनके समीकरण को भी इसी के ऊपर लिख देंगे, तो इनको समीकरण को भी लिख देते हैं हम। तो देखिए इसके समीकरण को भी लिख दिया, ये पहले वाले समीकरण से प्राप्त हुआ था और ये दूसरे वाले समीकरण से प्राप्त हुआ था, ठीक ना। देखिए इसको ऐसे भी लिख सकते हैं और इसको चाहें तो आप इसको अंदर पक्षांतर करके भी लिख सकते हैं। X minus 7y, इसको अंदर पक्षांतर करेंगे तो प्लस 42 बराबर 0, तो ये चाहे ये सेम चीज़ है, ये इसको भी अंदर कर लेंगे तो जाएगा x minus 3y minus 6 बराबर 0, ठीक ना। तो ये रहा इसे, तो ये ग्राफी रूप में हमने दिखा दिया। तो पहला प्रश्न नंबर समाप्त हुआ। अब देखें पहला प्रश्न नंबर 2 देखते हैं। अब देखिए प्रश्न नंबर 2 में लिखा है, क्रिकेट टीम के कोच ने रुपये 3900 रुपये में 3 बल्ले और 6 गेंद खरीदी। बाद में उसने एक और बल्ला और उसी प्रकार की 3 गेंदें 1300 रुपये में खरीदी। इस स्थिति को बीजगणितीय तथा ज्यामितीय रूपों में व्यक्त कीजिए, ठीक ना। तो देखते हैं इसमें भी बीजगणित और ग्राफ के रूप में ही दिखाना है। तो देखिए लिख लेते हैं, माना प्रश्न नंबर 2, ये रहा प्रश्न नंबर 2। देखिए माना क्या लिखा है, पहले बल्ला लिखा है तो लिखा माना एक बल्ले का एक बल्ले का मूल्य कितना हो जाएगा? x रुपया। एवं एक गेंद का मूल्य y रुपया, ठीक ना। तो प्रश्नानुसार क्या हो जाएगा? प्रश्नानुसार तो देखिए इसमें पहले बीजगणितीय रूप में दिखा लेते हैं इसको। बीजगणितीय रूप में, बीजगणितीय रूप में देखिए क्या हो जाएगा। पहले वाले में 3 बल्ले, तो एक बल्ले का मूल्य x रुपया है, तो 3 बल्ले का मूल्य 3x, और एक गेंद का मूल्य y रुपया है, तो 6 गेंद का मूल्य 6y बराबर 3900 रुपया, ठीक ना। ये पहला समीकरण आ गया। फिर दूसरा देखते हैं। तो देखिए पहले दूसरे वाले में क्या एक ही बल्ला खरीदा है, तो एक बल्ले का मूल्य x रुपया और तीन गेंद लिया है, तो 3 गेंद का मूल्य 3y बराबर अब कितना रुपया दिया, ये 1300 रुपया दिया। तो देखिए ये बीजगणितीय रूप में हमने दिखा लिया, ठीक ना। अगर इसके अब देखिए ग्राफ कैसे खींचेंगे, तो ग्राफ के लिए देखते हैं, इसको समीकरण 1 डाल लेते हैं और इसको समीकरण 2 डाल लेते हैं, ठीक ना। तो लिखते हैं समीकरण 1 से, समीकरण 1 से, तो पहला समीकरण हम लिख लेते हैं यहाँ पर। तो लिखिए 3x plus 6y बराबर 3900। अब देखिए इसमें 3 3 कॉमन है, ठीक ना, उभयनिष्ठ है, तो हम 3 बाहर निकाल लेते हैं, थोड़ा सा समीकरण इजी हो जाएगा। 3 बाहर निकाल लिया तो यहाँ बचा x plus 3 दूनी है ना, 3 दूनी 6 हो जाता है बराबर ऐसे। अब ये 3 नीचे पक्षांतर कर देते हैं, तो ये हो जाएगा x plus 2y बराबर 3900 बटे 3, तो 3 से कट जाएगा, 3 एक कम, 3 त्रिकाई 9, तो ये आया 1300। तो देखिए समीकरण क्या आया, x plus 2y बराबर 1300, ठीक ना। अब इसमें ग्राफ दिखाना है, ग्राफ खींचना है, इसके लिए कुछ कुछ मान ज्ञात करना है, तो इस 2y को पक्षांतर कर लेते हैं। तो लिखेंगे x बराबर 1300 माइनस 2y, ठीक ना। अब ये बॉक्स बना लेते हैं एक, यहीं खींच लेते हैं x और ये y, ठीक ना। इसको एक जगह ही बना लेते हैं, ठीक ना, यहाँ लिख लेते हैं।
x ये y, ठीक ना, तीन मान ज्ञात करेंगे। अब देखिए इसमें y का मान इसी प्रकार ध्यान रख के रखना है ताकि हमको जब ग्राफ खींचें तो उसमें कुछ ज़्यादा अंतर ना आए मानों का, या मान ग्राफ खींचने में परेशानी ना हो। तो देखिए हम यहाँ पर लिख लेते हैं, अगर मैं y का मान क्या रख लिया जाए, अगर 500 रख लेते हैं तो 500 गुणे 2 1000 आ जाएगा, तो 1300 में 1000 घटा देंगे तो 300 आ जाएगा, ठीक ना। तो ये भी ठीक है, इसको रख लेते हैं 500 रखने पर, ठीक ना। तो 500 रखेंगे तो देखिए x का मान कितना आ जाएगा, 1300 माइनस 2 गुणे 500, तो ये हो गया 1300 माइनस 1000, तो इसको घटाएंगे तो कितना आ जाएगा 300, ठीक ना। तो देखिए y का मान 500 रख लेते हैं तो x का मान कितना आया 300 आ गया, ठीक ना। अब एक बार 600 रख लेते हैं तो y बराबर 600 रखने पर, तो 600 रखेंगे तो कितना आएगा, x बराबर 1300 माइनस 2 गुणे 600, तो ये हो गया 1300 माइनस 1200, इस प्रकार 100 आ गया। तो x का मान 600 तो y का मान 100, ठीक ना। और एक बार y का मान 700 रख लेते हैं, y का मान 700 रखने पर, तो देखिए y का मान 700 रखेंगे तो y बराबर 1300 माइनस 2 गुणे 700, ठीक ना। इसी वाले में रख रहे हैं 2 गुणे 700, तो ये हो गया 1300 माइनस 7 दूनी 1400, तो ये आ गया माइनस 100, तो यहाँ लिख लेंगे 700 माइनस 100। तो ये पहले समीकरण से कुछ मान ज्ञात हो गया। अब दूसरा समीकरण लिख लेते हैं, यहीं पर ये रखा है, लिखेंगे समीकरण 2 से, तो 2 के लिए भी यही बॉक्स बना लेते हैं, इसमें भी तीन मान रख लेंगे, x बराबर x और y, ये रहा। तो समीकरण 2 से ये रहा समीकरण 2, तो लिखते हैं x plus 3y बराबर 1300। अब इसमें कितना है, इसको पक्षांतर कर लेते हैं y का मान पहले, x बराबर 1300 माइनस 3y, ठीक ना। देखिए वही है, इसमें अब इतना मान रखेंगे हम लोग, तो देखिए क्या रख दें यहाँ पर, y बराबर 400 रखने पर, 400 रखने पर, तो देखिए x का मान कितना आ जाएगा, 1300 माइनस 3 गुणे 400, तो ये हो गया 1300 माइनस 4 3 1200, तो ये हो गया कितना 12, 1300 में 1200 गया तो 100 आ गया। तो ये रख देते हैं यहाँ 400 और ये आ गया 100 प्राप्त हुआ, ठीक ना। इसी प्रकार यहाँ एक रख लेते हैं, लिख लेते हैं y का मान 500 रख लेते हैं। Y का मान 500 रखने पर तो देखिए क्या आ जाएगा, x का मान आ जाएगा x बराबर 1300 माइनस 3 गुणे 500, ये हो गया 1300 माइनस 1500, तो इसको घटा देंगे तो 1300 में 1500 गया तो माइनस 200, तो ये हो गया 500 और ये हो गया माइनस 200, ठीक ना। एक और मान रख लेते हैं, y बराबर 600 रखने पर, तो रखेंगे तो ये कितना आया, x बराबर 1300 माइनस 3 गुणे 600, तो ये हो गया 1300 माइनस 1800, तो ये जाएगा माइनस 500, ठीक ना। तो माइनस में आया, छोटी संख्या से बड़ी संख्या घटा तो माइनस 500 आ गया, यहाँ माइनस 500 और यहाँ 600, ठीक ना। तो इस प्रकार मान ज्ञात कर लिए। अब हम लोग ग्राफ दिखाते हैं इसका, ठीक ना। देखिए ग्राफ खींचते हैं इसका, ये है y अक्ष 0, ये y अक्ष, ठीक ना, ये x अक्ष, ये x dash और ये y dash. देखिए इसमें सबसे अधिक कितने हैं, 700 है, ठीक ना। तो हम चारों दिशाओं में 700 खींचेंगे, तो ये हो गया 100, ये 200, ये 300, 400, 500, 600 और 700। और यहाँ हो जाएगा माइनस 100, माइनस 200, माइनस 300, माइनस 400, माइनस 500, माइनस 600 और माइनस 700 हो गया। इसी प्रकार y अक्ष का भी देख लेते हैं, 100, 200, 300, 400, 500, 600 और ये 700। और यहाँ हो जाएगा माइनस 100, माइनस 200, माइनस 300, माइनस 400, माइनस 500, माइनस 600 और माइनस 700, ठीक ना। अब देखिए इसको दर्शाना शुरू करते हैं।
तो ये पहला वाला है x बराबर 300 और y बराबर 500। तो x बराबर 300 कहाँ है, ये रहा, और y बराबर 500 ये रहा। तो यहाँ पर खींच देंगे यहाँ पर, और ये x बराबर 300, ठीक ना। स्केल से खींचेंगे तो एकदम सही आएगा। ये रहा, तो ये हो गया 300 और 500, ठीक ना। इसको मिटा देते हैं, ठीक ना। ये बिंदु प्राप्त हो गया। x का मान 100 है, x का मान 100 और y का मान 600, तो ये रहा, ये रहा, ठीक ना। तो ये हो गया 100 और 600। x का मान -100, x का मान -100, y का मान 700। तो ये देखिए इसको ऐसे खींच लेंगे, यहाँ पर ऐसे खींचेंगे तो ये यहाँ आ जाएगा लगभग। तो ये हो गया -100 और ये 700, ठीक ना। स्केल रखेंगे और तीनों बिंदुओं को मिलाते हुए एक रेखा खींचेंगे। ये रहा, ठीक ना। तो ये हो गया। अब दूसरा इसमें देखते हैं, x बराबर 100 है, x बराबर 100 और y बराबर 400। तो x बराबर 100, y बराबर 400, तो ये रहा इसे, ये हो गया 100 और 400। फिर -200, ये रहा -200, y का मान 500, तो देखिए ये रहा, ये ऐसे मिलेगा यहाँ पर, तो ये हो गया मान, तो ये हो जाएगा -200 और 500, ये बिंदु प्राप्त हो गया। फिर x का मान -500, x का मान -500 और y का मान 600, तेरह 600, इसको जब खींचेंगे यहाँ लगभग आएगा, देखिए ये यहाँ आ गया, ये बिंदु आ गया। तो ये हो गया -500 और 600, ठीक ना। अब स्केल लगा के इनको भी खींचेंगे, तो देखिए स्केल लगा के खींचेंगे, ये बिंदु गया, ठीक ना, ये रहा इसे। अब इन दोनों पर इनके समीकरण को भी लिख देते हैं। तो लिख दें पहले इसको, यहाँ लिख देते हैं इसका तो इसका समीकरण था x plus 2y बराबर 1300, ठीक ना। और इसका समीकरण था x plus 3y बराबर 1300। तो इन दोनों को लाइन खींचकर इस पर भी इसके समीकरण को भी लिख दिया। तो ये प्रश्न नंबर 2 हो गया। प्रश्न नंबर अब 3 देखते हैं। देखिए प्रश्न नंबर 3 में है 2 kg सेब और 1 kg अंगूर का मूल्य किसी दिन 160 रुपये था। एक महीने बाद 4 kg सेब और 2 kg अंगूर का मूल्य 300 रुपये हो जाता है। इस स्थिति को बीजगणितीय तथा ज्यामितीय रूप में व्यक्त कीजिए। तो इसमें लिख लेते हैं प्रश्न नंबर 3, माना 1 kg सेब का मूल्य क्या आ गया, x रुपया ले लिए, एवं 1 kg अंगूर का मूल्य y रुपया लिख लिया। तो प्रश्नानुसार देखते हैं। देखिए पहली बार लिखा है 2 kg सेब, ठीक ना। तो 1 kg सेब का मूल्य x रुपया, तो 2 kg सेब का मूल्य 2x plus 1 kg अंगूर लिया गया है तो 1 kg अंगूर का मूल्य y रुपया है, तो बराबर 160 रुपया। तो ये पहला समीकरण मिल गया। इसी प्रकार ये देखिए अब 4 kg सेब खरीदा गया है तो 1 kg सेब का मूल्य 100 रुपया है, तो 4 kg सेब का मूल्य 4x plus 2 kg है तो 2y बराबर 300। 13 समीकरण 2। ये रहा ज्यामितीय रूप में प्रदर्शन हो गया। अब इसका ग्राफ खींचेंगे तो ग्राफ खींचने के लिए कुछ मान ज्ञात कर लेते हैं इसका। देखते हैं समीकरण 1 से, समीकरण 1 से तो पहला समीकरण देखिए लिखा हुआ है 2x plus y बराबर 160, तो y का मान कितना आ जाएगा 160 माइनस 2x, ठीक ना। यहाँ पर हम x का मान रखेंगे तो y का मान ज्ञात हो जाएगा। इसके लिए हम यहाँ बॉक्स बना कर रख लेते हैं, x ये y, ठीक ना। इसके लिए ये रहा समीकरण भी है, यहीं पे लिख देते हैं। ग्राफ लिखते समय इसको लिखना पड़ता है, ये रहा, ठीक ना। इस ग्राफ के लिए हम मान ज्ञात कर रहे हैं। तो x का मान कितना रख दें यहाँ पर, x का मान 50 रख लेते हैं। अब देखिए x का मान 50 रखने पर, ठीक ना, तो 50 रखेंगे तो y का मान कितना आएगा 160 माइनस 2 गुणे 50, तो ये हो गया 160 माइनस 100, तो ये हो गया 60। तो देखिए x का मान 50 रखने पर y का मान 60 प्राप्त हुआ। फिर x बराबर 60 रखने पर, तो 60 रखेंगे तो कितना प्राप्त हो जाएगा, तो y बराबर 160 माइनस 2 गुणे 60, तो ये हो गया 160 माइनस 120, तो ये हो गया 40। तो 60 पर 40 प्राप्त हो गया। इसी प्रकार एक मान और ज्ञात कर लेते हैं। देखिए ये लिखते हैं x बराबर 70 रखने पर, तो 70 रखेंगे तो कितना आएगा, देखिए y बराबर 160 माइनस 2 गुणे 70, तो ये हो गया 160 माइनस 140, तो ये हो गया 20। तो 70 पर 20 प्राप्त हुआ, ठीक ना। तो ये हो गया पहले समीकरण से कुछ मान ज्ञात हो गया। अब समीकरण 2 लिख लेते हैं, लिखेंगे समीकरण 2 से, तो दूसरा समीकरण है, देखिए दूसरा समीकरण ये रहा, ठीक ना। तो इसको लिखते हैं 4x plus 2y बराबर 300, ठीक ना। इसमें देखिए दो दो उभयनिष्ठ है तो उभयनिष्ठ निकाल लेते हैं। तो ये आया 2, तो यहाँ आएगा 2x आया प्लस ये y बचा यहाँ पर बराबर 300, तो दो नीचे पक्षांतर कर देते हैं, तो ये आया 2x plus y बराबर 300 बटे 2, दो नीचे पक्षांतर हो गया, तो ये हो गया 150। तो अब इसमें मान रखेंगे 2x plus y बराबर 150, तो y बराबर कितना हो गया 150 माइनस 2x, ठीक ना। अब इसमें मान रखेंगे तो इसके लिए बॉक्स बना लेते हैं यहाँ पर, और ये समीकरण भी लिख लेते हैं 4x plus 2y बराबर 300, ठीक ना। इसके लिए ग्राफ खींच रहे हैं यहाँ पर, तो बॉक्स बना लें x y 1 2 3, ठीक ना, तीन मान रख लेंगे। तो यहाँ पर भी ऐसा मान रख लेते हैं, तो यहाँ पर कितना था 160, यहाँ भी यही मान रख लेंगे तब भी आंसर आएगा x बराबर 60 रखने पर तो 60 रखते हैं तो देखिए कितना आएगा, y बराबर 150 माइनस 2 गुणे 60, तो ये हो गया 150 माइनस 120, तो ये प्राप्त हो गया 30, तो 60 पर 30 प्राप्त हुआ। फिर लिखते हैं x बराबर 70 रखने पर, तो 70 रख लेते हैं तो आ जाएगा y का मान, y बराबर 150 माइनस 2 गुणे 70, तो ये हो गया 150 माइनस 140, तो ये हो गया 10, तो ये हो गया 70 और ये रहा 10, ठीक ना। और एक बार x बराबर देखिए 80 रखते हैं या तो फिर यहाँ पर 60 रखें तो 50 रख लेते हैं, ठीक ना। तो 50 रखने पर, ठीक ना। तो 50 रखेंगे, देखिए 80 रखेंगे तो एक 80 तक का ग्राफ खींचना पड़ेगा, है ना, 8 बिंदु रखना पड़ेगा, तो 50 रख लेते हैं। तो y बराबर 150 माइनस 2 गुणे 50 हो गया, तो हो गया 150 माइनस 100 बराबर देखिए 50 आ गया, ठीक ना। तो हम यहाँ लिख देते हैं, मगर आप लोग यहाँ शुरू से लिख लीजिएगा, 50 60 70 रख लीजिएगा, ठीक ना। तो अब हम ग्राफ खींच लेते हैं इसमें। तो इसके लिए ग्राफ खींचते हैं, ये y अक्ष लिया और ये x अक्ष, y अक्ष और ये x अक्ष, ये y dash, ये मूल बिंदु है, 0 हो गया। अब देखिए सबसे अधिक 70 है, तो चारों तरफ हम 70 70 लिख लेते हैं। लिखते हैं 10 20 30 40 50 60 70 और यहाँ -10 -20 -30 -40 -50 -60 -70 -10 -20, ऊपर है तो प्लस में रहेगा, 10 20 30 40 50 60 70 -10 -20 -30 -40 -50 -60 और -70। तो इस ग्राफ पर सबसे पहले इसको दिखाते हैं हम लोग। तो देखिए सबसे पहले यहाँ x 50 और y का मान 60 है, तो ये x का मान 50 और y का मान 60। इसी प्रकार x का मान 70 भी है। तो देखिए रास्ते थोड़ा आ रहा है, इसको हम ना उठा के इधर कहीं लिख लेते हैं, ठीक ना। तो इसी को लिख लें, इधर नीचे लिख लेते हैं इसको, ठीक ना, यहीं लिख लेते हैं x y 50 60 70 60 40 20। ये आया है 2x plus Y बराबर 160। और इस वाले को भी लिख लेते हैं यहीं पर, x y 60 70 50, ये 50, ये 10 और ये 30। इसका समीकरण है 4x plus 2y बराबर 300, ठीक ना। अब इसको मिटा लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले 50 और 60, तो x का मान 50 और y का मान 60, तो ये हो गया, ठीक ना। तो ये रहा, इस पर लिख लेंगे यहाँ पर 50 60, ठीक ना। फिर लिखा है 60 60 और 40, तो ये 60 और 40, ये हो गया 60 40, ठीक ना। फिर 70, तो x का मान 70 और y का मान 20। इसको स्केल से खींचिएगा एकदम सीधा सीधा आएगा, तो ये 70, तो ये हो गया x का मान 70 और y का मान 20, ठीक ना। तो अब इसको एक स्केल लगा के सीधे खींच देंगे, इन तीनों बिंदुओं से होता हुआ गुजरेगा एक रेखा, तो ये रहा, ठीक ना। और इसी रेखा पर इसका समीकरण लिख देंगे, तो ये हो गया 2x plus y बराबर 160, ठीक ना। इसी प्रकार इसका एक रेखा खींच लेते हैं, तो इस पर लिखा है x का मान 60 और y का मान 30, तो x का मान 60 और y का मान कितना है 30, तो इसको देखते हैं, और ये रहा 60, ठीक ना। तो ये रहा, यहाँ पर आया। देखिए ये जो डॉट डॉट है इसको अब आप हटा भी सकते हैं, ये हटा लिया। तो कहाँ था ये वाला था, ठीक ना। तो 60 30 60 30, तो इस पर लिख देते हैं यहाँ पर, ये लिखा 60 और 30, ठीक ना, ये बिंदु आ गया। और इस पर है 70 10, तो 70 x का मान y का मान 10, तो देखिए ये आया तो लगभग यहाँ पर आएगा, तो इसको लिख देंगे 70 10। फिर 50 50, तो ये है 50 और ये है 50, तो इसको खींच लेते हैं यहाँ पर, ये 50, ठीक ना। तो ये हो गया 50 50, 50 और 50, ठीक ना। तो ये जो डॉट खींचे हैं उसको मिटा लेते हैं, ये रहा। तो ये तीन बिंदु यहाँ से प्राप्त हुआ। इन तीनों बिंदुओं को खींचेंगे, एक स्केल लगा लीजिए, इस पर खींचेंगे तो आएगा, एक सीधी रेखा बन जाएगी।
ठीक ना। तो इसका भी जो समीकरण है उसको लिख लेते हैं यहाँ पर। तो ये हो गया 4x plus 2y बराबर 300, ठीक ना। तो ये हो गया, इस प्रकार ये समीकरण बन गया और ये ग्राफी प्रदर्शन भी हो गया। इस।